कार्तिक का महीना और महापर्व छठ का आगमन और गली गली मोहल्ले मोहल्ले पूरे शहर में, पूरे बिहार में, पूरे झारखंड में, पूरे इंडिया में Sharda Sinha ji का छठ का सॉन्ग गूंजने लगता है और सब जगह बजने लगता है। अब तो विदेशों में भी छठ किया जाता है और उनके सॉन्ग को विदेशों में भी बहुत ज़्यादा ख्याति मिली हुई है और बहुत सारे लोग उनके सॉन्ग को पसंद से गाते हैं, गुनगुनाते हैं और उनके गीतों को सुनने के बाद ही सबको ये लगता है कि छठ आ रहा है, छठ आ गया है। ये महापर्व चार दिन का महापर्व है। हम भारतवासियों के लिए खास करके बिहार का गया का छठ बहुत नामी होता है और हमारे गिरिडीह का भी छठ बहुत नामी है। बहुत जगह श्रद्धा से लोग इस पर्व को करते हैं और ये चार दिन का पर्व हमारा जो है कद्दू भात के नहाए खाए से शुरू होता है और खरना, फिर कहते हैं ना कि सु उगते सूरज को सूरज को तो हर कोई नमस्कार करता है, लेकिन ये पर्व हमारे यहाँ जो प्राकृतिक की जो पूजा होती है ना, उसमें सूरज भगवान को, डूबते सूरज भगवान को भी अर्घ देने की प्रथा है। माने इतनी ज़बरदस्त श्रद्धा और मान्यता प्राकृतिक के लिए कि वो जब है तो सब कुछ है, हम लोग हैं, पूरी दुनिया है। तो इसी आस्था और श्रद्धा के साथ हम लोग chhat parb की तैयारी में जुट जाते हैं और साफ सफाई और पहले तो दीपावली आता है, काली पूजा होता है, गोदन होता है और सॉन्ग की क्या बात करूँ, छठ का सॉन्ग तो बस सबके रिंग टोन में समा जाता है। सभी कोई अपने अपने रिंग टोन में छठ के सॉन्ग, मैम Sharda Sinha ji के सॉन्ग को खास करके रिंगटोन बना लेते हैं। और मैं बहुत उनकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, बहुत ज़्यादा, और उनके सॉन्ग को मैं सालों भर सुनती हूँ, सालों भर सुनती हूँ, दुख में सुनती हूँ, खुश रहती हूँ तो सुनती हूँ, कोई काम नहीं रहता है तो सुनती हूँ। और जब जब मैं सुनती हूँ उनके सॉन्ग को तो कोई ना कोई एक दो सॉन्ग ऐसा होता है जो मुझे लगता है कि मैंने पहले कभी नहीं सुना उनके सॉन्ग को, और वो सॉन्ग इतना हमारे दिल को छू जाता है। और फिर मैं सोचने लगती हूँ कोई इतना अच्छा कैसे गा सकता है, कोई इतना अच्छा कैसे गा सकता है। और सरस्वती उनके कंठ में सवार हैं और वो साक्षात सरस्वती की माँ की ही वो साक्षात क्या बोलूँ अवतार हैं। चलिए ये तो हो गई।
और मैं खुद भी बहुत सारे सॉन्ग को गाती हूँ, पसंद करती हूँ, लेकिन छठ का जो सॉन्ग होता है ना, वो श्रद्धा के साथ गाया जाता है। इसे हंसी मजाक में नहीं लेना चाहिए, मने नहीं गाते हम लोग, बहुत श्रद्धा के साथ, बहुत विनम्र होकर के गाते हैं, कहीं कोई गलती ना हो। और गलती होती है तो क्षमा याचना हमेशा हम लोग करते हैं, मांगते हैं। ऐसे हम लोगों की मान्यता, हम लोग बचपन से इस चीज़ को देखते सुनते आए हैं और अपने बच्चों में वो संस्कार हम लोग देते हैं। तो बीच बीच में मैं सॉन्ग गाते जाऊंगी। और आज ही मैंने एक सॉन्ग उनका सुना है छठ का, थोड़ा सा गुनगुनाती हूँ। मैं उसे बहुत अच्छी तरह से प्रिपेयर नहीं किया है, बट मुझे वो सॉन्ग बहुत अच्छा लगा। कहीं ना जब भी सुनती हूँ तो मुझे एक दो सॉन्ग नया उनका सुन सुनने को मिलता है और मैं फिर उसे सुनती हूँ दो बार चार बार और मैं गाती हूँ। आज मैंने सिर्फ सुना है, मैंने रिवाइज़ नहीं किया। अंगना में पोखरी खानाई, छठी मैया तन दुआर, छठी मैया तन आ। अचरा से गलिया बाहर, छठी मैया तन आज, छठी मैया तन आज।